जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से आ चुकी साल 2024 के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। आप सभी लोग आने वाली 21 मार्च 2024 तक घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से कांस्टेबल के 6000 पदों पर आवेदन कर पाएंगे। इन 6000 में से 5000 पद मेल यानी पुरुषों के लिए और 1000 पद फीमेल यानी महिलाओं के लिए रखे गए हैं। इस भर्ती की सबसे अच्छी खास बात यह है कि आवेदन करने का शुल्क बिल्कुल फ्री है। आप सभी इन भर्तियों के लिए बिना किसी एक भी रुपए के निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आपका सपना पुलिस डिपार्टमेंट को ज्वाइन करके कांस्टेबल के पदों पर 2024 के अंदर सरकारी नौकरी पाने का है तो आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन करिएगा। दोस्तों, 2024 की बड़ी भर्ती है, ऑल इंडिया लेवल की आपको जॉब मिल जाती है, जहां पे आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर सकते हैं और मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने के लिए आपका 10वीं और 12वीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा जो सैलरी नोटिफिकेशन में दिखाई गई है वो इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये की रखी गई है। तो आप सभी लोग वीडियो को देखें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से आप लोग नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। आइए चलते हैं आज के अपने main topic official notification plus website पर। तो दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से क्लिक करके आप लोग इस पेज पे आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद देख सकते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से आपकी रिक्रूटमेंट है, जहां पे आपको कांस्टेबल के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिल रहे हैं। आप सभी 6000 पदों पर आवेदन करने वाले हैं, जिसको डिवाइड किया गया है 5000 कांस्टेबल मेल और 1000 कांस्टेबल फीमेल की पोस्टें आपको मिलेंगी। टेन ट्वेल्थ पास आउट है तो आप सभी आवेदन कर पाएंगे। 18 से लेकर 30 साल के बीच का कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। आपको गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से उम्र में छूट भी मिलेगी। यहाँ पे हम बात करते हैं सैलरी के बारे में, तो आपको इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ स्टार्टिंग की सैलरी भी दी जाएगी। एग्ज़ाम होगा, फिजिकल होगा, मेडिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पे आपका जो डेट्स है वहाँ पे आवेदन 20 फरवरी 2024 से लेकर 21 मार्च 2024 तक चलने वाले हैं। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कांस्टेबल के 6000 पोस्टें हैं, टेन ट्वेल्थ पास आउट हैं, अप्लाई करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है। आप लोग भारत के किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे। मेल एंड फीमेल, महिला और पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं।
18 से 25 साल नॉर्मली एज है, ओबीसी के लिए 18 से 28 और एससी एसटी के लिए 18 से 30 साल की उम्र रखी गई है। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें तो अलग-अलग क्वालिफिकेशन के हिसाब से आप लोग यहां पर क्लिक here पे क्लिक करके जॉब्स के लिए आवेदन कर सकते हैं। सिलेक्शन की बात करते हैं तो exam document verification, physical measurement test PMT, physical efficiency test PET और मेडिकल एग्जाम के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये की है। अप्लीकेशन फ़ीस की बात करते हैं तो बिल्कुल फ्री है। आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। फिजिकल के बारे में नोटिफिकेशन में जानकारी आपको मिल जाएगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए कुछ डॉक्यूमेंट यहाँ पे दिए गए हैं, इसको आप लोग देख सकते हैं। कैसे आप लोग आवेदन करेंगे उसकी भी जानकारी यहाँ पर दी गई है। 12 फरवरी 2024 को नोटिफिकेशन आए हुए हैं, जहाँ पे आवेदन 20 फरवरी 2024 को शुरू होंगे और इसकी आखिरी डेट 21 मार्च 2024 की रखी गई है। यहाँ से नीचे आते हैं, डाउनलोड नोटिफिकेशन का लिंक मिलेगा। क्लिक here की बटन पे एक बार क्लिक करेंगे और अपने नोटिफिकेशन को किसी भी पीडीएफ रीडर की सहायता से ओपन कर लेंगे। अभी हमारा नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, हम यहाँ पे शुरू करते हैं। आइटम दिया गया है, टाइमलाइन दी गई है। डेट ऑफ पब्लिकेशन की बात करें तो 12/2/2024 यानी कि 12 फरवरी के दिन नोटिफिकेशन आया हुआ है। ओपनिंग डेट की बात करते हैं ऑनलाइन की तो 20/2/2024 यानी 20 फरवरी की है और क्लोजिंग डेट की बात करते हैं तो 21/3/2024 21 मार्च की है। फ़ी की डिटेल यहाँ पे दी गई है। No fee is required to be deposit by any candidate for applying against any post, यानी कि किसी भी तरह की कोई भी फीस की ज़रूरत नहीं है इन पोस्टों पर आवेदन करने के लिए। टेबल ऑफ कंटेंट आपको दिया गया है, जहां पे application, post, qualification, salary, age से लेकर सारी जानकारी यहां पर दी गई है। आपको यहां से नीचे आना है। यहां से देख सकते हैं कि टोटल आपके 6000 पोस्ट है पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर। यहां पे आपको बताया गया है cat number 1, category number 1, 5000 post male constable general duty और कैटेगरी नंबर 2 1000 post of female constable general duty. इसके बाद अगर कैटेगरी वाइज वैकेंसी देखना चाहते हैं जनरल के अंदर, एससी के अंदर, एसटी के अंदर, ईडब्ल्यूएस के अंदर, तो आप यहां पर देख सकते हैं। ऑलमोस्ट सभी कैटेगरी के कैंडिडेट की वैकेंसी है। इसके बाद यहां से नीचे आते हैं, एजुकेशन के बारे में बताया गया है। टेंथ प्लस टू यानी कि 10वीं और 12वीं पास हैं तो आवेदन कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे ये कि यहाँ पे मैट्रिक विथ हिंदी और संस्कृत, यानी कि जो आपने कक्षा 10वीं पास करी है उसमें एक सब्जेक्ट हिंदी या फिर एक सब्जेक्ट संस्कृत का होना चाहिए। दोनों हैं तो भी ठीक है और दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट आपने पढ़ा है तो भी ठीक है। इसके अलावा no extra weightage will be given to the candidate for higher education, यानी कि अगर आपने 10वीं 12वीं के बाद भी डिप्लोमा किया है, ग्रेजुएशन किया है, तो उसका किसी भी तरह से कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा, कोई भी वेटेज नहीं मिलेगा।
पे स्केल की बात करते हैं तो वेतन यहाँ पे 21,700 का दिया गया है। उम्र की बात करते हैं तो 18 से 25 की दी गई है। रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पे मिलना है, किसको कितना रिलैक्सेशन मिलेगा उसके बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पे देख सकते हैं selection and examination qualifying test के बारे में जानकारी दी गई है। फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट के अंदर क्या होना है, कैसे होना है, वो सब बताया गया है। देख सकते हैं कैंडिडेट हो गया, रेस का डिस्टेंस हो गया और क्वालिफाइंग टाइम हो गया। मेल, फीमेल और एक्स सर्विसमैन तीनों कैटेगरी के लिए रेस का डिस्टेंस और क्वालिफाइंग का समय यानी टाइम दोनों अलग-अलग है। इसके बाद यहाँ से नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको 23 पेजों का पीडीएफ मिल रहा है, इसको आपको डाउनलोड करके देखना होगा। अभी मैं कुछ और जानकारी आपको दिखा देता हूं, क्योंकि बेसिक सी जानकारी आपको पता होनी चाहिए। बाकी अपर लेवल की इन्फॉर्मेशन के लिए आप नोटिफिकेशन को खुद से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से नीचे आएंगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन से दूर आएंगे तो सिलेबस भी देखने को मिलेगा एग्ज़ाम का, और साथ ही साथ और भी कई सारी चीज़ें हैं जो कि नोटिफिकेशन में दी गई हैं। जैसे अभी आप लोग हाउ टू अप्लाई देख सकते हैं, कैसे आप लोग आवेदन करेंगे, तो इसकी टेंशन नहीं लेना है। अगर आप लोग इस वीडियो के लिए 300 लाइक का टारगेट है कंप्लीट करते हैं तो आपको आवेदन करने का वीडियो भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके लगने हैं। 23 में से अभी हमने केवल 13 पेज ही ओपन किए हैं। रिजल्ट ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में बताया गया है। यहाँ पे आपका फाइनल रिजल्ट के बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पे डिसीजन फाइनल रिजल्ट के बारे में जानकारी दी गई है और यहाँ पे प्रमोशन पीरियड के बारे में जानकारी दी गई है। जैसे जैसे आप स्क्रॉल करेंगे आपको जानकारी मिलती जाएगी। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको आपके काम की लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।